Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं आपको इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज वाले चैप्टर के न्यूमेरिकल्स करा रही हूँ, ठीक है। जितना भी थ्योरी पार्ट था वो सारा कंप्लीट हो चुका है और जो थ्योरी पार्ट के मैंने कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स दिए थे वो नोट्स आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। अब इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में क्या-क्या इंक्लूड होगा, डिविडेंड्स में क्या-क्या केसेस आएंगे, ठीक है, वो सारे हम क्लियर कर चुके हैं। टीडीएस कब लगेगा, टीडीएस कब नहीं लगता है, ग्रॉस अप करना कब है, ग्रॉस अप कब नहीं करना है, कितने अमाउंट से ग्रॉस अप करना है और कितने अमाउंट से ग्रॉस अप नहीं करना है, ये सारा हम पहले की जो थ्योरी करी है उसकी वीडियोस में कर चुके हैं। अब हमारे पास सबसे पहले मैं आपको बता रही हूँ इलस्ट्रेशन नंबर सेकंड। इसमें क्या बोला है कि आपको श्री राम गोपाल की इनकम दे रखी है, बहुत अदर अदर सोर्सेज से इनकम आ रखी है और टैक्सेबल इनकम है under the head from other sources, income from other sources के हेड में। पहला बोला है he owns in Myanmar and agricultural land which gave him an income of 25,000 during the year. एक तो ये आपकी एग्रीकल्चर लैंड है, लेकिन कहाँ पर है, म्यांमार में है, तो ये जो लैंड है ये टैक्सेबल होगी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंदर। अगर यही लैंड इंडिया के अंदर होती तो टैक्सेबल नहीं होती। तो टैक्सेबल होगी तो सबसे पहले आप क्या लिखोगे, income from agricultural land in Myanmar 25,000। Second point है कि उस लैंड को ऑल्सो ओन्स अ प्लॉट, और उसके पास एक प्लॉट भी है, plot of land in Agra, Agra में है, जो कि लेट आउट कर रखा है for storing non agriculture goods. Non agriculture goods के लिए है, ठीक है, वहाँ पे उसका जितना भी नॉन एग्रीकल्चर गुड्स है उनको स्टोर किया जाता है, उसके लिए उसको लेट आउट कर रखा है। और उससे कितना रुपये आ रहा है, हज़ार रुपये पर मंथ आ रहा है। तो ये क्या है, नॉन एग्रीकल्चर पर्पसेस के लिए इस लैंड को यूज़ किया जा रहा है, तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंदर ये टैक्सेबल होगा। तो आप क्या लिखेंगे next, income from others, uh, income from non agriculture land twelve thousand, thousand rupees per month, और पर मंथ में मल्टीप्लाई कर दोगे थाउजेंड को ट्वेल्व से। उसके बाद नेक्स्ट है कि he also had has another plot of land, एक और प्लॉट ऑफ लैंड है, ठीक है, on which village markets are held. This land fetched in an income of 2500 during the year. ये लैंड भी उनको जो है five hundred, twenty five hundred rupees देती है, और ये यूज़ किस लिए की जा रही है, मार्केट पर्पस के लिए यूज़ की जा रही है, एग्रीकल्चर पर्पस के लिए यूज़ ये भी नहीं हो रही है, तो ये भी टैक्सेबल होगी। और कितने रुपए से टैक्सेबल हो जाएगी, 2500, क्योंकि ये ड्यूरिंग द ईयर है तो पूरे साल का इतना ही अमाउंट है। तो income from land used for market 2500, ठीक है। उसके बाद है During the previous year, previous year में कुछ ही gave management consult, uh, consultancy service, management consultancy services के लिए वो दे रहा है, ठीक है, to a number of entrepreneurs, और उसको कितने दे रहा है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ दे रहा है। तो वो जो सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ वो रेमुनरेशन है वो भी टैक्सेबल होगी under the income from other sources. फिर नेक्स्ट है he has a quarry in Jaipur, Jaipur में उसकी ये कह सकते हैं क्वारी है, और साथ ही साथ ये जो मिस्टर ए है उसको लेट आउट कर रखा है रॉयल्टी पर ट्वेंटी फाइव पैसे पर टन ऑफ स्टोन रेस, जितने भी स्टोन रेस होंगे उसका ट्वेंटी फाइव पैसे रॉयल्टी के रूप में, ठीक है, लेट आउट कर रखा है किसने, श्री राम गोपाल जी ने। उसके बाद है कि in all ten thousand ton of stones was raised during the year, he incurred an expenditure four hundred in connection with the earning of royalty which has been admitted by the assessing officer. अब जो ये चार सौ रुपये थे ये असेसिंग ऑफिसर ने एडमिट कर लिए, ठीक है। अब आपके देखो यहाँ पे आपको जो है ten thousand tons of stone दे रखे हैं, ठीक है, स्टोन, और कितने रुपए पर, ट्वेंटी फाइव पैसे पर। कितने रुपए पर दिए हैं, ट्वेंटी फाइव पैसे। और आपको अब पहले तो हम इसको क्या करेंगे, टेन थाउजेंड से इन पैसों को मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ जाएगा, two lakh fifty thousand. But अब हमें ये जो पैसे हैं इनको किस में चाहिए, रुपीस में चाहिए। तो नॉर्मल से जो आपने बचपन में किया है तो उन पैसों को किससे डिवाइड कर दोगे, एक रुपीस में हंड्रेड पैसे होते हैं, हंड्रेड से डिवाइड कर दिया, कितना आ गया, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। ये जो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड आया है इसको आप इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के हेड में डालोगे एज अ टैक्सेबल, और चार सौ रुपये की जो डिडक्शन उनको अलाउ हो चुकी है वो डिडक्शन आप उसमें से लेस कर दोगे। और किसने एडमिट की है वो डिडक्शन, असेसिंग ऑफिसर ने। फिर नेक्स्ट है amount received as an advance, advance के रूप में अमाउंट रिसीव्ड हुआ है for transfer of capital asset forfeited fifty thousand due to the failure of contract. तो आपने अमाउंट कुछ फॉरफिट किया है, और क्यों, क्योंकि जो कॉन्ट्रैक्ट था कैपिटल एसेट के ट्रांसफर के उसमें, तो वो जो कॉन्ट्रैक्ट है वो फेल हो चुका है, वो उसकी, उससे आपको कुछ भी रिसीव नहीं हुआ, तो जो अमाउंट रिसीव हुआ है कैपिटल एसेट को फॉरफिट करने के टाइम पर फिफ्टी थाउजेंड, ये भी आपका टैक्सेबल होगा इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंदर। अब यहाँ पे रॉयल्टी का भी दे रखा है, फिर अमाउंट फॉरफिटेड दे रखा है, टैक्सेबल इनकम निकल आएगी one lakh sixty six thousand six hundred की, ठीक है।
अब यहाँ पे नोट भी दे रखा है in transfer the capital asset, अगर कैपिटल असेट को ट्रांसफर किया जा रहा है और कोई भी एडवांस आपको रिसीव हो रहा है फॉरफिटेड ऑन और आफ्टर फर्स्ट अप्रैल 2014, 2014 पर या उसके बाद, तो ये माना जाएगा कि वो इनकम है असेसी की और चार्जेबल होगा under income from other sources, section number 56। अब मैं आपको नेक्स्ट इलस्ट्रेशन करा रही हूँ, illustration number 5। Mister Lalit, an ordinary resident in India, earned the following incomes during the financial year 2021 to 2022. Director fees दे रखी है। डायरेक्टर फीस जो है आपकी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में नॉर्मली टैक्सेबल होती हैं, आप टैक्सेबल में डाल दोगे। कभी भी आप अगर क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, टैक्सेशन निकालते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें टैक्सेबल हैं, तो उस केस में आप कैसे करोगे, थोड़ा करने का मेथड भी देखो। जैसे अगर आप, आ, करते थे हाउस प्रॉपर्टी का या फिर आप सैलरीज का कर रहे हैं, तो आप कैसे करते हो, पहले लिखोगे heading computation of income from other sources, ठीक है, computation from income from other sources. फिर आप लिखेंगे सबसे पहले कौन सी आई है, डायरेक्टर्स, डायरेक्टर्स फीस कितने रुपए की है, टू थाउजेंड रुपीज़ की, ठीक है। फिर ऐसे यहाँ से सारा करके आपने क्या निकाल लेनी है, टैक्सेबल इनकम। नेक्स्ट देखो, income from agriculture land in Pakistan, Pakistan में लैंड है तो ये भी टैक्सेबल हो जाएगी। Ground rent for land in Pathankot, Pathankot में रेंट है और उसका ग्राउंड रेंट पे किया जा रहा है तो ये भी टैक्सेबल होगा। Interest on postal saving bank account, postal saving bank account में जो भी आपको इंटरेस्ट रिसीव हो रहा है वो कितने का है, टेन थाउजेंड रुपीज़ का है। अब ये जो टेन थाउजेंड रुपीज़ का है, इसमें क्या करोगे आप, इस टेन थाउजेंड रुपीज़ में से उसमें से माइनस करोगे, लेकिन इसमें जो अमाउंट है interest on postal saving bank account का ये हंड्रेड रुपीज़ है। अब क्या होता है, मैंने आपको बताया था जब मैंने थ्योरी कराई थी तो मैंने कहा था कि अगर आपका अमाउंट पोस्टल सेविंग बैंक से रिसीव हो रहा है, कोई भी इंटरेस्ट रिसीव्ड हो रहा है आपको, तो उस केस में इंडिविजुअल अमाउंट है, जैसे इंडिविजुअल बैंक है, ठीक है, इंडिविजुअल पर बैंक खुला हुआ है या सेविंग बैंक आपने ले रखा है, तो उस केस में अप टू थर्टी फाइव हंड्रेड तक एग्जाम्प्ट होता है, बाकी टैक्सेबल होता है। और अगर वो अकाउंट जॉइंट नेम से है तो उस केस में अप टू सेवन थाउजेंड तक अमाउंट एग्जाम्प्ट होता है। ठीक है, तो अब यहाँ पर सौ रुपये का है, अब इंडिविजुअल के नाम पर ही है तो पूरा का पूरा एग्जाम्प्ट हो जाएगा क्योंकि हमारी लिमिट कितनी है थर्टी फाइव हंड्रेड की। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास interest on deposits with I F C I यानी industrial finance corporation of India, पाँच सौ रुपये का है, ये पाँच सौ रुपये टैक्सेबल हो जाएंगे। उसके बाद है डिविडेंड आपको रिसीव हो रहा है फॉरेन कंपनी से, ये भी टैक्सेबल होगा। Rent from sub letting a house, sub letting कर रखी है हाउस की, अब उसका रेंट, रेंट कितना है twenty six thousand two fifty. अब उसके ऊपर जो रेंट पे कर रहे हैं मिस्टर ललित खुद पे कर रहे हैं, वो रेंट माइनस कर दोगे। अब देखो सबलेटिंग का ना कोई भी केस हो तो आप क्या करोगे, जितना आप रेंट रिसीव कर रहे हो, ठीक है, उसमें से माइनस करोगे रेंट पेड और उसमें से माइनस करोगे वो एक्सपेंसेस या वो खर्चे जो कि आप उस हाउस के ऊपर कर रहे हो इन सबलेटिंग केस। ठीक है, उसके बाद आपकी टोटल जो इनकम होगी, आप कह सकते हो जितना भी आपको एक्चुअल में अमाउंट रिसीव्ड हुआ है वो निकल कर आ जाएगा। क्लियर है? अब यहाँ पर भी ऐसे ही करेंगे, twenty six thousand two fifty में से रेंट पेबल जो है वो माइनस कर दोगे ट्वेल्व थाउजेंड और वन थाउजेंड माइनस कर दोगे कोई भी एक्सपेंसेस करे हैं आपने थाउजेंड रुपीज़ के। फिर नेक्स्ट है विनिंग फ्रॉम हॉर्स रेस। अब ये अमाउंट जो है हम पूरा डाल देंगे, इसको ग्रॉस्ड अप नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि ये अमाउंट आपको दे रखा है, इसका मतलब ये अमाउंट ग्रॉस्ड अप ही है। अगर अमाउंट के आगे या बीच में कहीं भी लिखा है कि ये नेट अमाउंट आपको रिसीव हो रहा है तो उस केस में आप ग्रॉस्ड अप करोगे, अदरवाइज आप ग्रॉस्ड अप नहीं करोगे। तो ये भी अमाउंट पूरा का पूरा चला जाएगा। फिर उसके बाद है interest on securities, interest on securities भी फोर थाउजेंड रुपीज़ पूरे चले जाएंगे। फिर आपने टोटल कर लेना है और टैक्सेबल इनकम निकाल लेनी है, taxable income from the head income from other source. अब एक बार ये देख लो किस तरह से कर रखा है, ठीक है, सारी चीज़ें हैं। और ये वाला अमाउंट भी इन्होंने ग्रॉस्ड अप नहीं किया बिकॉज क्वेश्चन में नेट अमाउंट नहीं लिखा हुआ था। अब जो मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन कराने जा रही हूँ उससे पहले एक बार ये टॉपिक थोड़ा बहुत हम देख लेते हैं, ठीक है, फिर क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट या जो स्टेट गवर्नमेंट है वो इशू करती हैं तो उनको हम बोलते हैं कि वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ हैं। और ये भी टू पार्ट्स में डिवाइड होती हैं, tax free government security, second is less tax free government security. Tax free government security जो है वो टैक्सेबल नहीं होती, ना ही इसको आप ग्रॉस्ड अप करेंगे, पूरी की पूरी तरह एग्जाम्प्ट होती है। जो लेस टैक्स फ्री होती है, इन ये जो सिक्योरिटीज़ होती हैं ये टैक्सेबल होती हैं, लेकिन आप इसको ग्रॉस्ड अप नहीं करते हो, ठीक है। गवर्नमेंट की किसी भी सिक्योरिटी को आप ग्रॉस्ड अप नहीं करते हो, सिर्फ लेस टैक्स फ्री जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती हैं वो क्या होती हैं, टैक्सेबल होती है, ठीक है? उसके बाद हमारी जो नॉन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ है लोकल अथॉरिटी या स्टेट कॉरपोरेशन इशू करती है उनको, और साथ ही साथ यहाँ पे ये भी टू पार्ट्स में डिवाइड है tax free non government security less tax free non government security जो टैक्स फ्री गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती हैं, वो टैक्सेबल होती हैं और उनको हमेशा ग्रॉस्ड अप भी किया जाता है। लेकिन जो less tax free non government securities होती हैं, उनको टैक्सेबल तो होती हैं, लेकिन उनको ग्रॉस्ड अप तभी करोगे जब आपको अमाउंट गिवन होगा। जो भी आपकी इंटरेस्ट है, उसका अमाउंट गिवन होगा, तभी आप उसको जो है ग्रॉस्ड अप करोगे। लेकिन अगर आपको इंटरेस्ट के रेट पर दे रखा है या परसेंटेज में आपको अमाउंट गिवन है तो उस केस में आप ग्रॉस्ड अप नहीं करोगे। ठीक है? और एक बात और ध्यान रखना कि कभी भी अगर आपको क्वेश्चन दे रखा है, उस क्वेश्चन में अगर आपको बोल रखा है टैक्स फ्री गवर्नमेंट सिक्योरिटी, क्या बोल रखा है? टैक्स फ्री गवर्नमेंट सिक्योरिटी, तो उस केस में आप टैक्स फ्री मानोगे, अदरवाइज़ कुछ भी नहीं दे रखा तो इसका मतलब ये लेस टैक्स फ्री होंगी, चाहे वो आपका गवर्नमेंट सिक्योरिटी का केस है या चाहे वो आपका नॉन गवर्नमेंट सिक्योरिटी का केस है। इलस्ट्रेशन नंबर इलेवेंथ में करा रही हूँ, ठीक है। अब देखो, सबसे पहले हमें बोल रखा है eight thousand as interest on government securities. Illustration number eleven, government security है, टैक्स फ्री लिखा है कहीं पे? नहीं लिखा, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगी, less tax free government security है और क्या होगी, टैक्सेबल होगी। Computation of income from other sources, ठीक है। पहला है हमारे पास, लिख सकते हैं less tax free government security, ठीक है, कितने की है, एट थाउजेंड रुपीज की। उसके बाद है seventy two hundred as interest on debentures issued by local authority. Local authority ने इशूड की है, इसका मतलब ये क्या है, नॉन गवर्नमेंट सिक्योरिटी है। और नॉन गवर्नमेंट सिक्योरिटी में अगर आपको अमाउंट गिवन है, ठीक है, लेस टैक्स फ्री के केस में, क्योंकि यहाँ पे टैक्स फ्री फिर से नहीं लिखा हुआ, इसका मतलब ये कौन सी है, less tax free non government security है, और आपको अमाउंट दे रखा है तो आपको ग्रॉस अप करना पड़ेगा। अगर आपको परसेंटेज दी होती तो आप ग्रॉस अप नहीं करते, तो अब हमें इसको ग्रॉस अप करना पड़ेगा। तो आप क्या लिखेंगे, less tax free non government security. आप चाहें तो ये भी लिख सकते हैं कि डिबेंचर्स इश्यूड हुए हैं लोकल अथॉरिटी के द्वारा, बट आपको अच्छे से समझाने के लिए मैं यही लिख रही हूँ कि आपको पता चल सके कि लेस टैक्स फ्री आप कैसे देखोगे और टैक्स फ्री कैसे देखोगे और किन किन चीज़ों को ग्रॉस्ड अप करना है। अब ग्रॉस्ड अप का मैंने एक ही केस बताया था कि आप क्या करोगे, हंड्रेड डिवाइड बाय नाइन्टी कर दोगे जितना भी इंटरेस्ट आपको दे रखा है। सेवेंटी टू हंड्रेड मल्टीप्लाई में हंड्रेड डिवाइड बाय नाइन्टी, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एट थाउजेंड रुपीज ही, तो एट थाउजेंड रुपीज यहाँ टैक्सेबल में डाल देंगे। Third one is Seventy two hundred as interest on debentures of Meghdoot Limited not listed on any stock exchange, किसी भी स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड ही नहीं है। इसका मतलब ये भी नॉन गवर्नमेंट सिक्योरिटी है और नॉन गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, टैक्स फ्री नहीं लिखा हुआ। सो इट मीन्स ये less tax free non government security है। Less tax free non government security, इसका अमाउंट गिवन है, देन इसको भी आपको ग्रॉस्ड अप करना पड़ेगा। अमाउंट कितना है? सेवेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ का। सेवेंटी टू हंड्रेड मल्टीप्लाई में हंड्रेड डिवाइड बाय नाइन्टी कितना आ जाएगा? एट थाउजेंड रुपीज़। अब यहाँ पर अगर किसी के पास भी प्रीवियस ईयर की बुक है तो प्रीवियस ईयर की बुक में से देखकर 92 या 92.5 मत कर देना। अब यहाँ पर पूरा का पूरा ये रूल चेंज हो चुका है, चाहे किसी भी तरह का आपका ईयर हो, पहले ईयर के हिसाब से होता था, ठीक है, किसी भी तरह का ईयर हो, अब आपने नीचे जो है हमेशा 90 ही लिखना है। फिर नेक्स्ट है हमारे पास fourth point, 7200 as interest on debentures of Mercury Paints Limited listed on Delhi Stock Exchange. कहाँ पर लिस्टेड है? दिल्ली स्टॉक एक्सचेंज में है। अब ये वाली भी आपकी less tax free non government security है और इसमें भी अगेन क्या दे रखा है आपको? अमाउंट आपको, अ, वो नहीं दे रखा, परसेंटेज, तो आप क्या करोगे, इसको भी ग्रॉस्ड अप कर दोगे। तो ग्रॉस्ड अप करा 7200 मल्टीप्लाई में 100 डिवाइड बाय 90, फिर से आपका 8000 रुपीज़ आ जाएगा। अब नेक्स्ट है हमारे पास 7200 as interest on tax free debentures. Tax free debentures हैं, debentures of Gunjan, uh, electricals limited, listed नहीं है, ठीक है, लेकिन ये क्या है, टैक्स फ्री डिबेंचर्स हैं। टैक्स फ्री जो होते हैं ये भी कौन सी सिक्योरिटी है, आपकी नॉन गवर्नमेंट सिक्योरिटी है। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होंगी आपको नाम दे दिया जाएगा, ठीक है। ये भी आपकी नॉन गवर्नमेंट सिक्योरिटी है। अब नॉन गवर्नमेंट सिक्योरिटी है तो ये tax free non government security बन गई। अब जो tax free non government security होती है उनको भी हम हमेशा क्या करते हैं, ऑलवेज ग्रॉस्ड अप करते हैं। So tax free non government security कितना है, 7200 मल्टीप्लाई में 100 एंड डिवाइड बाय 90, इसको भी ग्रॉस्ड अप कर दोगे 8000। फिर आप क्या निकाल लेंगे, टैक्सेबल इनकम। अब कितनी आ रही है हमारी टैक्सेबल इनकम, एक दो तीन चार पाँच, फोर्टी थाउजेंड। क्लियर है? आई होप ये क्वेश्चन आपको ढंग से क्लियर हो गया होगा, इसलिए मैंने पहले आपको थोड़ा सा थ्योरी पढ़ा दिया था कि अगर आप करेंगे तो क्वेश्चन आराम से क्लियर हो जाएगा।
अब एक बार इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेल्व भी देख लो। श्री अजय कुमार रेजिडेंट है फॉर इनकम टैक्स पर्पसेस के लिए एंड उनकी एस्टिमेटेड टोटल इनकम जो है वो एग्जीड भी नहीं है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से। He has sent this declaration duly certified by the assessing officer. Assessing officer को दी हुई है। अभी कुछ उनकी सिक्योरिटीज हैं जो कि उनके पास हैं। अब इन सिक्योरिटीज के ऊपर जो है इंटरेस्ट लगेगा थर्टीएथ जून एंड थर्टीएथ दिसंबर को, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, ठीक है, thirtieth June and thirty first December. अब देखो, अब देखो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, computation of taxable income from other source. अब यहाँ पर सबसे पहले है seventy two thousand ten percent tax free और डिबेंचर्स हैं ऑफ अ टैक्सेबल कंपनी। अब ये कौन से डिबेंचर्स हैं, टैक्स फ्री हैं, गवर्नमेंट नहीं लिखा हुआ कहीं पे, इसका मतलब ये कौन सी है, tax free government security, non government security. अब tax free non government security जो होती है वो हमेशा ग्रॉस्ड अप होती है और ग्रॉस्ड अप आप कर दोगे सेवेंटी टू हंड्रेड को टेन परसेंट से ग्रॉस्ड अप करेंगे तो एट थाउजेंड रुपीज़ आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद fifty four thousand ten percent of tax free debentures issued by Rajasthan financial corporation. अब ये भी आपकी tax free non government security है। अब ये भी आपकी क्या हो जाएगी, ग्रॉस्ड अप हो जाएगी। अब आप इसको ग्रॉस्ड अप करेंगे और अमाउंट लिख दोगे। फिर नेक्स्ट है twenty five thousand five percent UP government loan. ये क्या है, गवर्नमेंट की सिक्योरिटी है। अब ये जो गवर्नमेंट की सिक्योरिटी है, कौन सी वाली गवर्नमेंट की सिक्योरिटी हो गई, लेस गवर्नमेंट सिक्योरिटी हो गई। अब लेस गवर्नमेंट सिक्योरिटी है चाहे गवर्नमेंट की सिक्योरिटी है उस टैक्स फ्री वाली, तो ये तो आपकी लेस टैक्स फ्री हो गई या टैक्सेबल हो जाती है, बट ग्रॉस्ड अप नहीं होती, तो आप इसको टैक्सेबल मान लेंगे, इसका ग्रॉस्ड अप नहीं करेंगे। अमाउंट निकाल लोगे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पर फाइव परसेंट ट्वेल्व फिफ्टी आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद, अ, five percent debentures of Delhi development authority, ये जो दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी है ये भी आपकी नॉन गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, और कौन सी वाली है, लेस टैक्स फ्री। तो less tax free non government security है, आपको इंटरेस्ट का रेट भी गिवन है, तो इंटरेस्ट का रेट गिवन होगा तो आप ग्रॉस्ड अप नहीं करते हैं, ठीक है। टैक्स फ्री में तो हमेशा ग्रॉस्ड अप करते हैं, जो लेस टैक्स फ्री होती है उसमें अगर रेट दे रखा है यानी इंटरेस्ट रेट दे रखा है तो आप उसको ग्रॉस्ड अप नहीं करते हो, अमाउंट दे रखा होता है तो ही आप उसको ग्रॉस्ड अप करते हो। तो फाइव परसेंट का निकालोगे, किसके ऊपर निकालोगे, ट्वेल्व थाउजेंड के ऊपर, तो आपका आ जाएगा सिक्स हंड्रेड, ठीक है। उसके बाद five percent tax free, अ, डिबेंचर्स हैं, तो ये भी कौन से हो गए, tax free non government security है और आपकी टैक्स फ्री है, तो ये भी ग्रॉस्ड अप हो जाएगी। अब ग्रॉस्ड अप कर देना इसका, तो आपका एट थाउजेंड आ जाएगा। उसके बाद लास्ट में बोला है बैंक ने टू परसेंट के चार्जेस जो हैं, कमीशन एक तरीके से चार्ज की है इंटरेस्ट कलेक्ट करने के लिए, तो वो जो चार्जेस हैं वो डिडक्टेबल हो जाएंगे और ये आप इसकी डिडक्शन दे दोगे इन चार्जेस की, तो आपकी टैक्सेबल इनकम आ जाएगी from other source. अब ये जो आपकी जो चार्जेस हैं, ये चार्जेस अब आप किसके ऊपर निकालोगे, ये चार्जेस आप कैसे निकालोगे? देखो एक तो ये पूरा का पूरा यही इंटरेस्ट आपको रिसीव हो रहा है, यहाँ पे एक बार ये नोट्स में देखो, यूपी गवर्नमेंट लोन ट्वेल्व फिफ्टी का हो रहा है। अब आपका टैक्स फ्री जो डिबेंचर था वो सेवेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ का था, और आपने जो है ग्रॉस डेप अमाउंट नहीं लेना, आपने नेट अमाउंट लेना है जो कलेक्शन हुई है, ठीक है। ये तो आपका टोटल अमाउंट दिखा रहा है, बट कलेक्शन कितने की है, सेवेंटी टू हंड्रेड की, ये मान के चलो। फिर फिफ्टी फोर हंड्रेड लेने हैं, और इसमें सिक्स हंड्रेड, क्योंकि इसमें तो आपने कुछ ग्रॉस अप किया ही नहीं है, तो नॉर्मल अमाउंट लेके चलोगे। फिर उसके बाद सेवेंटी टू हंड्रेड, इन सबको ऐड करोगे और इसके ऊपर टू परसेंट की कमीशन जो है वो चार्ज करोगे, और चार्ज करने के बाद क्या कर दोगे, लेस कर दोगे, ठीक है। तो आपकी taxable income from other sources आ जाएगा। नेक्स्ट हम क्वेश्चन कर रहे हैं इलस्ट्रेशन नंबर सेवनटीन। फर्स्ट इन्होंने बोला कि कंप्यूट करनी है इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। पहला है one lakh rupees received by the assessee from his friends on the occasion of the marriage of his son, यानी असेसी को एक लाख रुपए रिसीव हुआ उसके फ्रेंड से, और किसके ओकेशन पर, उसके बेटे की मैरिज के लिए। अब ये वाला जो है टैक्सेबल हो जाएगा। अब क्यों टैक्सेबल होगा, क्योंकि उनके सन को रिसीव नहीं हुआ, ब्राइड और ग्रूम को रिसीव नहीं हुआ है, ये उसके फादर को रिसीव हुआ है, तो ये टैक्सेबल हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है interest on enhanced compensation forty thousand received as per court decree during the previous year. Forty thousand की कॉम्पनसेशन रिसीव्ड हुई है, तो ये जो कॉम्पनसेशन है ये क्या हो जाएगी, आपकी टैक्सेबल हो जाएगी। और साथ ही साथ इसमें से आपको एक डिडक्शन मिल जाती है फिफ्टी परसेंट की, तो फिफ्टी परसेंट की डिडक्शन भी मिल जाएगी, इसका मतलब ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ ही टैक्सेबल होंगे। उसके बाद है अनडिस्क्लोज इनकम, ये पूरी की पूरी टैक्सेबल हो जाएगी। विनिंग फ्रॉम लॉटरी, अब आपको नेट दे रखा है, इसका मतलब आपने क्या करना है, अब ग्रॉस अप करना है। और विनिंग फ्रॉम लॉटरी इसको ग्रॉस अप कैसे करते हैं, ये मैंने आपको बताया हुआ है जब मैंने थ्योरी कराई है। विनिंग फ्रॉम लॉटरीज अमाउंट कितना है, सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ का, और नेट बोल रखा है। अगर नेट ना बोल रखा होता तो हम पूरा का पूरा अमाउंट उठा के लिख देते, लेकिन अब क्या करेंगे, इसको ग्रॉस अप करेंगे। तो हम ग्रॉस अप कैसे करेंगे, हंड्रेड डिवाइड बाय सेवेंटी, कितना आ जाएगा, वन लाख रुपीस, ठीक है। तो ये जो है आपका total amount one lakh rupees income from other sources में चला जाएगा। फिर नेक्स्ट है interest on post office saving bank account four thousand rupees का, और नॉर्मल इंडिविजुअल का है तो थर्टी फाइव हंड्रेड तक एग्जाम्प्ट होता है, तो आपका टैक्सेबल कितना हो जाएगा, only five hundred rupees. Family pension, family pension का मैंने आपको ये भी बताया था कि अगर आपको किसी भी तरह की फैमिली पेंशन रिसीव्ड हो रही है तो उस केस में वन थर्ड ऑफ पेंशन, पेंशन का वन थर्ड और आपका फिफ्टीन थाउजेंड जो भी लेसर अमाउंट होगा वो वाला टैक्सेबल हो जाएगा। अब वन थर्ड ऑफ पेंशन कितने की पेंशन है, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ की, तो इसका वन थर्ड कितना हो जाएगा, ट्वेंटी थाउजेंड और फिफ्टीन थाउजेंड कौन सा वाला लेसर है, फिफ्टीन थाउजेंड, तो ये फिफ्टीन थाउजेंड आपका टैक्सेबल हो जाएगा। अब एक बार ये देख लो इसका सॉल्यूशन। गिफ्ट मैरिज पे रिसीव हुआ है, वन लाख रुपीज़ आ जाएगा। फिर उसके बाद आपको कंपनसेशन मिली है फोर्टी थाउजेंड की, और मैंने बोला था कि डिडक्शन अलाउड हो जाता है फिफ्टी परसेंट का, तो वो आप फिफ्टी परसेंट लगा दोगे। उसके बाद इनकम फ्रॉम अनडिस्क्लोज सोर्सेज पूरी दो लाख की आ जाएगी। Winning from lottery grossed amount करोगे, ग्रॉस्ड अमाउंट करा वन लाख रुपीज़ आ गया। Interest on PO saving four thousand rupees की आपकी पोस्ट ऑफिस की सेविंग बैंक अकाउंट था और इंडिविजुअल का अकाउंट था, तो थर्टी फाइव हंड्रेड तक की एग्जाम्पशन मिल जाती है, तो टैक्सेबल कितना हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़। उसके बाद है family pension, one third of the pension और fifteen thousand whichever is less, ठीक है। तो आपका फिफ्टीन थाउजेंड आया था, अब आपने सबका टोटल कर देना है और आपकी क्या निकल कर आ जाएगी, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। देखो illustration number sixteen, illustration number sixteen में पहले बोल रखा है mister Aklanak gets following gifts in July previous year 2021 to 22 states his taxability under its situation for the assessment year 2023. अब यहाँ पर ये क्वेश्चन में आप कैसे करोगे, कभी भी आप हमेशा ध्यान रखना, अगर कोई भी गिफ्ट आपको रिसीव हो रहा है, ठीक है, in the case of marriage, ठीक है, मैरिज के टाइम पर या मैरिज के केसेस में, तो उसको आप क्या करोगे, एग्जाम्प्ट कर दोगे। अब पहला देखो कैसे करना है इसको, इलस्ट्रेशन नंबर सिक्सटीन, फर्स्ट है गिफ्ट आपको रिसीव्ड हुआ फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का, तो ये जो गिफ्ट है अभी हम साइड रख देते हैं इसको, गिफ्ट ऑफ फिफ्टी थाउजेंड जो कि आपको रिसीव्ड हुआ है फ्रॉम फ्रेंड, ठीक है। अब इसको हमने फिलहाल अभी साइड रख दिया क्योंकि फिफ्टी थाउजेंड है, हमारे लिए एग्जाम्प्ट हो सकता है। बाकी उसके बाद gift of jewellery worth, jewellery का कितना है, टू लाख का, तो ये नॉर्मल लिख दो क्योंकि फियांसे जो है आपकी कोई भी रिलेटिव नहीं होता है। उसके बाद twenty one thousand each from two friends on his marriage, marriage पर है तो ये एग्जाम्प्ट हो जाएगा। ये गिफ्ट है ज्वेलरी से जो आपको रिसीव्ड हुआ है और आपको ये गिफ्ट रिसीव्ड हुआ है from friends on occasion of marriage, ठीक है, मैरिज के ओकेशन पर। उसके बाद नेक्स्ट है कि आपको gift sixty eight thousand rupees का फ्रॉम फादर्स ब्रदर, फादर्स के ब्रदर से रिसीव हो रहा है, वो आपके रिलेटिव हैं। Gift received from, from father's brother, तो ये क्या हो जाएगा आपके लिए? एग्जाम्प्ट। उसके बाद नेक्स्ट है कि अगर आपको कोई भी गिफ्ट रिसीव्ड हो रहा है thirty five thousand from his wife friend on the occasion of marriage, तो इस केस में आप क्या करोगे, थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का उसकी वाइफ के फ्रेंड से आपको रिसीव्ड हो रहा है, किस ओकेशन पर, मैरिज के ओकेशन पर, तो ये भी आपका लिए एग्जाम्प्ट हो जाएगा क्योंकि किसके ओकेशन पर हुआ, मैरिज के। फिर नेक्स्ट है हमारे पास गिफ्ट है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का ब्रदर्स फादर इन लॉ से रिसीव्ड हुआ, ये भी आपके कोई रिलेटिव नहीं लगते हैं तो ये भी टैक्सेबल हो जाएगा। फिर आपको गिफ्ट रिसीव्ड हुआ है आपके फ्रेंड से फोर्टी वन थाउजेंड रुपीज़ का, ठीक है। और साथ ही साथ अब यहाँ पे ये चीज़ देखो, ये जो आपको गिफ्ट रिसीव्ड हुआ है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का, ये आपको नॉर्मल गिफ्ट रिसीव्ड हुआ है। नॉर्मल गिफ्ट रिसीव्ड जो हुआ है ना, ये आपको मैरिज के ओकेशन पर नहीं हुआ, तो ये एग्जाम्प्ट तो होगा नहीं, टैक्सेबल होगा। अब हमारे पास कौन कौन से बच गए, ये फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ वाला, ये ट्वेंटी सिक्स और फोर्टी वन, इन सबका टोटल करेंगे तो फिफ्टी थाउजेंड से अमाउंट ज़्यादा जाता है, तो इस वजह से ये तीनों ही टैक्सेबल हो जाएँगे। क्लियर है? अमाउंट अगर एग्रीगेट जो अमाउंट होता है आपके गिफ्ट्स का, उससे जो भी आपकी मनी रिसीव्ड होती है वो अगर फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा जाएगी तो वो सारे के सारे टैक्सेबल होंगे। इसका मतलब फर्स्ट भी टैक्सेबल होगा, सिक्स्थ भी एंड सेवन्थ भी, ठीक है। बाकी आपको मैरिज के पर्पज से रिसीव्ड हुए हैं तो ये क्या हो जाएँगे आपके लिए, एग्जम्प्ट। सो आज यहाँ पर ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाता है थ्योरी के हिसाब से भी और प्रैक्टिकल के हिसाब से भी। जिसने थ्योरी की वीडियोस देखी होंगी तो ये चैप्टर के प्रैक्टिकल्स उसको बहुत आसान लगे होंगे, क्योंकि जो भी मैंने आपको थ्योरी में कराया वो सारा का सारा प्रैक्टिकल में ही है। क्लियर है? सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.